तो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। आज की इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं एक Spanish साइकोलॉजिकल horror movie के बारे में, जिसका नाम है ANIMAS. इस मूवी का प्लॉट बिल्कुल डिफरेंट है, तो वीडियो को पूरा लास्ट तक देखना। चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर देना। और अब हम इसी के साथ चलते हैं सीधा वीडियो की तरफ। मूवी की शुरुआत में हमें एलेक्स नाम की एक लड़की को दिखाते हैं। एलेक्स अपने घर में सीढ़ियों से ऊपर जा रही होती है और तभी रास्ते में एलेक्स को मिलता है ब्राहम नाम का एक लड़का। ब्राहम अपने एक टूटे हुए योयो के साथ बैठा हुआ होता है और एलेक्स देखती है कि ब्राहम के पेरेंट्स घर के अंदर लड़ रहे हैं। अब एलेक्स भी ब्राहम के पास बैठ जाती है और वो उदास ब्राहम का साथ देकर उसे अच्छा फील करवाती है। यहाँ से सीन शिफ्ट हो जाता है दस साल आगे, जहाँ पे अब ब्राहम और एलेक्स बड़े हो चुके हैं और वो दोनों हाई स्कूल से जल्द ही ग्रेजुएट होने वाले हैं। उस दिन स्कूल में जब क्लास ख़त्म होती है तो ब्राहम मिलता है रांची नाम की एक लड़की से और ब्राहम रांची को पसंद करने लगता है। अब स्कूल के बाद ब्राहम जाता है थेरेपी लेने के लिए और एलेक्स उसके साथ जाती है। थेरेपी सेशन के दौरान एलेक्स बाहर बैठ के ब्राहम का इंतजार करती है, पर उसे प्यास लग जाती है। अब एलेक्स एक वाटर फिल्टर से पानी पीने की कोशिश करती है, पर अजीब बात यह होती है कि एलेक्स के लिए वो मशीन पानी देती ही नहीं है। अब एलेक्स को गुस्सा आ जाता है और वो उस मशीन को तोड़ना स्टार्ट कर देती है, पर तभी ब्राहम वहाँ पे आ जाता है। अब ब्राहम एलेक्स को लेके वहाँ से जाने लगता है, पर जाते वक्त एलेक्स देखती है कि जो ब्राहम की थेरेपिस्ट है वो उस वाटर फिल्टर से आराम से पानी निकाल कर पी रही है और ये बात एलेक्स को थोड़ी अजीब लगती है। अब घर पहुंचने के बाद एलेक्स मुंह धोती है और इस सीन में हमें पता चलता है कि एलेक्स डिप्रेशन से गुजर रही है और वो खुद को चोट भी पहुंचाती है। एलेक्स ने अपने स्टमक पे कई बार ब्लेड से कट लगा रखे थे, पर वो ऐसा क्यों करती है ये हमें आगे पता चलेगा। इसके बाद एलेक्स और ब्राहम जाते हैं एक पार्टी में, जहाँ पे ब्राहम फिर से रांची को देखता है। अब एलेक्स ब्राहम को रांची से बात करने के लिए बोलती है और ब्राहम फिर रांची के पास चले जाता है। अब जैसे ही रांची और ब्राहम बात करना शुरू करते हैं, वैसे ही एलेक्स को कुछ अजीब लगने लगता है और एलेक्स घर चली जाती है। अब घर जाने के बाद एलेक्स नहाने के लिए जाती है और एलेक्स जब नहा रही होती है तभी एक अननोन लड़की बाथरूम में एंटर करती है। उस लड़की की शैडो एलेक्स भी देख लेती है, पर जैसे ही एलेक्स पर्दे को हटाती है वहां पे कोई भी नहीं होता। अब एलेक्स बाथरूम से बाहर जाके चेक करती है और उस लड़की की डिमोनिक शैडो एलेक्स को डरा देती है। यहाँ से सीन जाता है ब्राहम की मॉम के पास, जो पूरी रात नहीं सोई थी और ब्राहम की मॉम असल में बहुत ही ज़्यादा डिप्रेस्ड होती है। सुबह उठने के बाद ब्राहम की माँ नाश्ता बनाने के लिए किचन में चली जाती है, पर उसका पति घर में बहुत ही ज़्यादा शोर मचा रहा था, जिससे ब्राहम की माँ बहुत ही ज़्यादा परेशान होती है। इसके बाद हमें ब्राहम और एलेक्स को बात करता हुआ दिखाते हैं, जहाँ पे ब्राहम एलेक्स से अपनी प्रॉब्लम शेयर करता है।
ब्राहम से बात करने के बाद एलेक्स नहाने चली जाती है, पर इस बार एलेक्स नहाते वक्त खुद को खौलते हुए पानी से जला देती है। अब एलेक्स जाती है ब्राहम के घर पे, जहाँ पे वो दोनों टीवी देखते हैं और एलेक्स ब्राहम से रांची के बारे में पूछती है, पर ब्राहम एलेक्स को ज़्यादा कुछ भी नहीं बताता। इसके बाद एलेक्स और ब्राहम जाते हैं ब्राहम के पापा के पास उसका लंच लेके, पर जब वो दोनों ब्राहम के पापा के पास पहुंचते हैं तो हमें पता चलता है कि ब्राहम का पापा एक अच्छा इंसान नहीं है और ब्राहम उससे बहुत ही ज़्यादा डरता है। अब ब्राहम और एलेक्स ब्राहम के पापा को उसका लंच नहीं देते और वो दोनों वापस घर चले जाते हैं। घर जाने के बाद ब्राहम अपने रूम में चले जाता है और एलेक्स वापस अपने अपार्टमेंट में चली जाती है। एलेक्स का अपार्टमेंट बिल्कुल ब्राहम के अपार्टमेंट के ऊपर होता है और जब एलेक्स घर पे पहुंचती है तो उसे कोई भी नहीं मिलता। हमें इस सीन में पता चलता है कि एलेक्स रहती है अपनी माँ, भाई और एक पालतू कुत्ते के साथ, पर वो तीनों ही अब घर में नहीं होते। अब एलेक्स को ब्राहम के घर में से कुछ आवाज़ें आने लगती हैं और फिर एलेक्स ब्राहम के घर में चेक करने के लिए जाती है। अब जब एलेक्स लिफ्ट से नीचे उतर रही होती है तो उसे लिफ्ट के बाहर एक अजीब शैडो दिखाई देती है, जिससे एलेक्स डर जाती है और तभी लिफ्ट की लाइट्स भी फ्लिकर करने लगती है। अब अपनी मंजिल पर पहुंचते ही एलेक्स तुरंत ही लिफ्ट से उतर जाती है और वो ब्राहम से टकरा जाती है। एलेक्स ब्राहम को सब कुछ बता देती है जो भी उसके साथ हुआ और फिर ब्राहम लिफ्ट के अंदर चेक करता है, पर उसे लिफ्ट के अंदर कोई भी नहीं मिलता। अब ब्राहम और एलेक्स ब्राहम के अपार्टमेंट में जाते हैं, जहाँ पे हम लोग ब्राहम की माँ को देखते हैं और फिर वो तीनों मिलके खाना खाते हैं। इस सीन में हम व्यूअर्स देखते हैं कि खाना खाते हुए ब्राहम की माँ बहुत ही ज़्यादा अजीब लग रही है और हम व्यूअर्स समझ जाते हैं कि ब्राहम की माँ अपनी लाइफ से बिल्कुल भी खुश नहीं है। खाना खाने के बाद ब्राहम और एलेक्स एक रूम में होते हैं और तभी ब्राहम का फादर घर में एंटर करता है। अपने पापा के पैरों की आवाज़ सुन के ही ब्राहम बहुत ज़्यादा घबरा जाता है और वो कमरे को बंद कर देता है, पर ब्राहम का पापा कमरे का ताला तोड़कर कमरे के अंदर घुस जाता है। अब ब्राहम का पापा एलेक्स को धक्का दे देता है और ब्राहम को मारने लगता है क्योंकि वो आज उसका लंच टाइम पर नहीं लाया था। एलेक्स जमीन पे गिरने के बाद बेहोश हो जाती है और जब उसे होश आता है तो सब कुछ शांत हो चुका था। इस सब के बाद ब्राहम काफ़ी ज़्यादा बुरा फील करता है और वो एलेक्स को वापस घर भेज देता है। अपने घर पहुंचने के बाद एलेक्स देखती है कि उसके घर में कोई भी नहीं है और इवन उसका घर का सारा सामान गायब होता है। ये सब देखकर एलेक्स घबरा जाती है और तभी उसके घर का मेन गेट अपने आप बंद हो जाता है और लॉक हो जाता है। अब एलेक्स अपने खुद के घर के अंदर ही लॉक हो जाती है और उसे कुछ भी समझ नहीं आता। एलेक्स का फ़ोन भी स्विच ऑफ हो जाता है और अब एलेक्स एक एसी की शाफ्ट का यूज़ करती है अपने घर से निकलने के लिए।
एलेक्स एसी की शाफ्ट के अंदर घुस जाती है और दूसरी तरफ हमें ब्राहम की मॉम को दिखाते हैं और अब ब्राहम की मॉम के साथ भी कुछ अजीब चीज़ें होने लगती है। सीन वापस एसी की शाफ्ट में जाता है जहाँ पे एलेक्स को अपने सामने से किसी की आवाज़ सुनाई देती है। एलेक्स उस आवाज़ को सुन ही रही थी कि अचानक से ही एक डिमोनिक हाथ उसे दिखाई देता है। एलेक्स वो सब देखकर डर जाती है और वो एसी की शाफ्ट से तुरंत ही बाहर निकल जाती है और एसी की शाफ्ट से निकलते ही उसके घर का दरवाज़ा अपने आप खुल जाता है। और अब एलेक्स को कुछ भी समझ नहीं आ रहा था कि आखिर उसकी लाइफ में हो क्या रहा है। यहाँ से सीन जाता है ब्राहम के फादर के ऊपर, जिसके पास अचानक ही एक गाड़ी आ जाती है। वो गाड़ी ब्राहम के फादर को एक रोड पे धकेल देती है, जिससे उसका एक्सीडेंट हो जाता है। एक्सीडेंट में ब्राहम का फादर मारा जाता है, जिसके बाद एलेक्स पहुंचती है हॉस्पिटल ब्राहम से मिलने के लिए। अब ब्राहम की फैमिली और एलेक्स वापस घर पहुंचते हैं और अब ब्राहम अपनी मॉम के साथ किचन में जाता है। अब इस सीन में हम लोग ब्राहम की माँ की शैडो देख पाते हैं और ये वही शैडो होती है जो एलेक्स को आजकल दिख रही है, पर इस बात का कोई भी सेंस अभी नहीं बनता। पर इस वीडियो के एंड में एक बहुत ही बड़ा लॉजिक इस सीन से हमें मिलेगा। अब एलेक्स और ब्राहम एक रूम में जाते हैं जहाँ पे वो दोनों अपने कपड़े बदलते हैं। कपड़े बदलते वक्त ब्राहम को अपनी जेब में एक चाबियों का गुच्छा मिलता है जो असल में होती है उसके घर की गाड़ी की चाबियां, और उसे समझ नहीं आता कि वो चाबियां उसके पास कैसे पहुंची। अब रात को सोते वक्त एलेक्स उठकर पानी पीने के लिए चली जाती है और एलेक्स के कमरे से जाते ही ब्राहम चले जाता है रांची के पास, जहाँ पे वो दोनों प्यार करते हैं। अब जैसे ही एलेक्स को पता चलता है कि ब्राहम उसे छोड़कर रांची के पास चले गया है तो वो बहुत ही ज़्यादा परेशान हो जाती है। एलेक्स ब्राहम को फ़ोन भी करती है पर वो फ़ोन नहीं उठाता। अब अचानक ही एलेक्स टेलीपोर्ट होकर अपने घर के बाहर पहुंच जाती है और फिर एलेक्स अपने घर के अंदर जाती है। अंदर जाने के बाद एलेक्स देखती है कि वो अपने घर के अंदर नहीं बल्कि किसी और ही दुनिया में पहुंच गई है। उस अजीब जगह पे एलेक्स को एक बूढ़ी औरत मिलती है जो एलेक्स को देखकर चिल्लाती है और एलेक्स वहां से भागती है। अब एलेक्स को जमीन पे लगा हुआ एक दरवाज़ा मिलता है, पर इससे पहले वो दरवाजे को खोल पाती उस दरवाजे के अंदर से खून निकलने लगता है। अब एलेक्स डर जाती है और वो एक बुक शेल्फ से टकरा जाती है और फिर एलेक्स को उस बुक शेल्फ में से एक बुक मिलती है और उस बुक की राइटर होती है ब्राहम की थेरेपिस्ट। सीन जाता है ब्राहम पे जो अपनी थेरेपी ले रहा होता है और थेरेपी के वक्त ब्राहम की थेरेपिस्ट ने ब्राहम को हिप्नोटाइज कर रखा होता है और जितनी देर तक ब्राहम हिप्नोटाइज रहता है उतने ही टाइम तक एलेक्स के साथ बहुत अजीब अजीब चीज़ें होती हैं। अब एलेक्स अचानक ही अपने बाथरूम में पहुंच जाती है और वो गुस्से में अपना सर शीशे में मार देती है।
एलेक्स इसके बाद एक शीशे का टुकड़ा उठाती है और वो खुद के शरीर को काटने लगती है। अब तभी एलेक्स के पास वही डिमोनिक शैडो आ जाती है, जिसे देखते ही एलेक्स इतनी ज़्यादा डर जाती है कि उसकी सांस आना बंद हो जाती है और एलेक्स का चेहरा धीरे धीरे एक लाश जैसा हो जाता है। अब अचानक ही वो शैडो गायब हो जाती है और एलेक्स वहाँ से भागती है। सीन शिफ्ट होता है ब्राहम पे, जो थेरेपी के बाद रांची को लेके पहुँचता है एक लाइब्रेरी में। अब रांची और ब्राहम एक दूसरे से बात कर रहे होते हैं, पर तभी एलेक्स वहाँ पे आ जाती है और वो ब्राहम पे गुस्सा करने लगती है क्योंकि ब्राहम ने एलेक्स को रांची के लिए अकेला छोड़ दिया था। अब एलेक्स रांची को भी बुरा भला बोलने लगती है और अचानक ही लाइब्रेरी में से ब्राहम गायब हो जाता है और रांची एलेक्स से बिल्कुल ऐसे बात करती है जैसे वो ब्राहम से ही बात कर रही हो। सीन जाता है ब्राहम पे, जो वापस अपने घर पे पहुँचता है। घर पहुँचने के बाद ब्राहम को अपनी माँ मिलती है जिसने सुसाइड कर लिया था और उसने ऐसा क्यों करा ये हमें आगे पता चलेगा। अब ब्राहम अपनी माँ के लिए रोने लगता है और सीन चले जाता है एक हॉस्पिटल में, जहाँ पे एलेक्स आती है ब्राहम से मिलने के लिए। अब ब्राहम एलेक्स को अपने से दूर कर देता है और वो एलेक्स को वापस जाने के लिए बोलता है, पर एलेक्स ब्राहम की बात नहीं मानती। अब ब्राहम एलेक्स को एक बहुत बड़ा सच बताता है जो उसे पता चला था उसकी थेरेपिस्ट के द्वारा। ब्राहम एलेक्स को बताता है कि वो असल में एक असली इंसान है ही नहीं और एलेक्स बस ब्राहम की एक इमेजिनरी फ्रेंड है और ब्राहम को मल्टी पर्सनैलिटी डिसऑर्डर है, जिसकी वजह से ब्राहम ने बचपन में एलेक्स को क्रिएट करा था ताकि वो अपनी लाइफ की प्रॉब्लम्स को सॉल्व कर सके। पर अब एलेक्स उसके दिमाग के अंदर एक दूसरी इंसान बन गई है और इसलिए अब एलेक्स कभी-कभी ब्राहम की बॉडी पे कंट्रोल कर लेती है और इसलिए ही लाइब्रेरी में से ब्राहम अचानक ही गायब हो गया था। अब जैसे जैसे एलेक्स को सच्चाई पता चलती है, उसकी पूरी दुनिया ही ख़त्म होने लगती है और एलेक्स को बहुत ही ज़्यादा डर लगता है और वो अचानक ही एक रोड के बीचों बीच पहुंच जाती है। उस रोड पे एलेक्स को एक गेट मिलता है और जब एलेक्स उस गेट को खोलती है तो उसे दिखाई देता है हॉस्पिटल में खड़ा हुआ ब्राहम। ब्राहम को देखते ही एलेक्स गेट को फिर से बंद कर देती है और अब अचानक ही एलेक्स एक बार फिर से पहुंच जाती है अपने घर के बाहर। अब एलेक्स सीढ़ियों से नीचे उतरती है और अब एलेक्स की पूरी दुनिया एक टीवी के ग्लिच की तरह बीच-बीच में अटकने लगती है और ऐसा एलेक्स के साथ इसलिए हो रहा है क्योंकि अब ब्राहम एलेक्स को अपनी लाइफ से अलग करना चाहता है। अब एक बार फिर से एलेक्स जाती है ब्राहम के घर के अंदर और दूसरी तरफ ब्राहम कॉल करके रांची को अपने पास बुलाता है। और मैं यहाँ पे बताना चाहूँगा कि एलेक्स अब जहाँ पे भी घूम रही है वो सारी जगहें असल में ब्राहम के दिमाग के अंदर है। अब एलेक्स को दिखाई देती है अपनी माँ, जो असल में वही बूढ़ी औरत होती है जो एलेक्स को पहले भी दिखी थी। और फिर एलेक्स को अपना छोटा भाई दिखाई देता है जो बिल्कुल ब्राहम के बचपन वाले रूप जैसा दिखता है। और इसका मतलब एलेक्स की फैमिली भी सिर्फ और सिर्फ ब्राहम की दिमाग की एक कल्पना है।
अब सीन जाता है ब्राहम और रांची पे और वो दोनों पहुंचते हैं थेरेपिस्ट के पास और अब रांची बाहर बैठ के इंतज़ार करती है और थेरेपिस्ट अपने रूम में एक बार फिर से ब्राहम को हिप्नोटाइज करती है ताकि वो थेरेपिस्ट ब्राहम के इमेजिनरी फ्रेंड को ख़त्म कर सके। अब हमें एलेक्स को दिखाते हैं जिसे ब्राहम के दिमाग के अंदर कुछ फाइल्स मिलती हैं। उन फाइल्स को पढ़ने के बाद एलेक्स को पता चलता है कि ब्राहम का नेचर एक साइकोपाथ जैसा है और क्योंकि एलेक्स हमेशा से ब्राहम के साथ रही है तो इसलिए ब्राहम का साइको नेचर कभी भी सामने नहीं आया है, क्योंकि वो नेचर तो असल में एलेक्स के अंदर है और इसलिए एलेक्स खुद को ब्लेड से कई बार काटती रहती है और वो खुद को काफ़ी ज़्यादा चोट पहुंचाती है क्योंकि वो एक साइकोपाथ है। अब एलेक्स को ब्राहम के अपार्टमेंट में छत पर लगा हुआ एक दरवाज़ा मिलता है और ये वही दरवाज़ा है जो एलेक्स को पहले भी मिला था। अब तभी ब्राहम का फादर एलेक्स पे हमला कर देता है क्योंकि ब्राहम के लिए उसका बाप हमेशा से एक विलन था। ब्राहम के फादर से बचते हुए एलेक्स उस दरवाजे से निकलती है और फिर एलेक्स पहुंच जाती है अपने अपार्टमेंट के अंदर, जिसके बाद एलेक्स ब्राहम की बॉडी को कंट्रोल कर लेती है। अब क्योंकि एलेक्स इस दुनिया से नहीं जाना चाहती थी तो वो थेरेपिस्ट को मारना शुरू कर देती है। ब्राहम एलेक्स को ऐसा करने से मना करता है पर वो उसकी बात नहीं सुनती और अब एलेक्स की माइंड पावर इतनी ज़्यादा हो जाती है कि अब रियल वर्ल्ड में एलेक्स और ब्राहम एक दूसरे से अलग-अलग हो जाते हैं। अब तभी कमरे में रांची आ जाती है जो एलेक्स को देख लेती है और अब एलेक्स थेरेपिस्ट को छोड़कर रांची को मारने के लिए भागती है क्योंकि ब्राहम रांची की वजह से ही बदल रहा है। एलेक्स रांची को धक्का दे देती है और ब्राहम को एक कमरे के अंदर लॉक कर देती है। रांची का सर एक फिश टैंक के अंदर लग जाता है और वो बेहोश हो जाती है। फिश टैंक भी टूट जाता है और एलेक्स एक कांच का टुकड़ा उठा लेती है रांची को मारने के लिए। अब इससे पहले एलेक्स रांची को मार पाती, ब्राहम खुद को ही एक कांच के टुकड़े से स्टैब कर लेता है और क्योंकि ब्राहम और एलेक्स एक दूसरे से कनेक्टेड होते हैं तो एलेक्स को भी बिल्कुल सेम दर्द फील होता है। अब ब्राहम घायल होकर नीचे गिर जाता है और रांची और एलेक्स उसकी तरफ भागते हैं। सीन शिफ्ट हो जाता है एक हॉस्पिटल में जहाँ पे ब्राहम को डॉक्टर्स अपने साथ ले जा रहे होते हैं और एक बार फिर से एलेक्स को कोई भी नहीं देख पाता। अब ऑपरेशन के वक्त ब्राहम उठ के खड़ा हो जाता है और वो एलेक्स की ओर बढ़ता है, पर असल में ब्राहम अभी भी बेहोश है और वो अब बस अपने दिमाग के अंदर एलेक्स के साथ है। अब एलेक्स और ब्राहम पहुंच जाते हैं उस रोड पे जहां पे ब्राहम के फादर का एक्सीडेंट हुआ था। उस रोड पे वो दोनों ब्राहम को देखते हैं जो अपने पापा के पीछे ही आ रहा होता है। अब ब्राहम के फादर का एक्सीडेंट हो जाता है और ब्राहम ये सब देख लेता है और फिर ब्राहम देखता है कि जिस गाड़ी ने ब्राहम के फादर को रोड पे धकेला था वो गाड़ी असल में उसी की माँ चला रही थी और इसका मतलब ब्राहम की माँ ने ही ब्राहम के फादर का मर्डर किया था, क्योंकि वो अपने पति से बिल्कुल भी खुश नहीं थी। और ब्राहम अपनी माँ का असली रूप जानता था और इसलिए वो अपनी माँ को एक डिमोनिक रूप में देखता था और वही डिमोनिक रूप एलेक्स को परेशान करता था। और ब्राहम की माँ ने सुसाइड इसलिए किया था क्योंकि उसे गिल्टी फील हो रही थी अपने पति को मारने के लिए। अब जब ब्राहम की माँ अपने पति का मर्डर कर देती है तो घर जाते वक्त एलेक्स की माँ अपनी चाबियों को गिरा देती है और उसी टाइम पे ब्राहम बदल जाता है एलेक्स में और एलेक्स उन चाबियों को उठा लेती है और इसी तरह वो चाबियाँ ब्राहम की जेब में पहुँच गई थी। पर एलेक्स और ब्राहम इस हादसे को भूल जाते हैं क्योंकि ये हादसा उन दोनों के लिए ही डिप्रेसिंग था। अब जब एलेक्स और ब्राहम को पता चल जाता है कि आखिर उन दोनों की सिचुएशन क्या है और उन दोनों की लाइफ एक साथ कैसे कैसे चल रही है, तो वो दोनों समझ जाते हैं कि अब उन्हें एक दूसरे से अलग होना होगा। और फिर इसके बाद एलेक्स और ब्राहम जाते हैं अपने घर की छत पे। अब एलेक्स और ब्राहम एक दूसरे को गले मिलकर गुड बाय बोलते हैं, जिसके बाद एलेक्स छत से नीचे कूद जाती है और तभी ब्राहम को हॉस्पिटल में होश आ जाता है और इसका मतलब अब एलेक्स हमेशा के लिए जा चुकी है और मूवी यहीं पे ख़त्म हो जाती है। तो ये थी एक्सप्लेनेशन animas movie की और मुझे आशा है कि आप सभी को ये कंफ्यूजिंग मूवी समझ आ गई होगी और मेरी वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना और वीडियो को लाइक करके हमारा सपोर्ट ज़रूर करना। और अब मैं आप लोगों से मिलता हूँ अपनी अगली वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू, बाय बाय।